एपिसोड में दोस्तों बात करने वाले हैं snowman logistics limited के बारे में। स्मॉल कैप साइज कंपनी है, लॉजिस्टिक्स सेक्टर को बिलोंग करती है। एंड इससे पहले हम लोग भूल जाएं, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ एक रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा अगर एपिसोड पसंद आता है, एंजॉय करते हैं एंड कुछ सीखते हैं तो। देखो करंट प्राइस यहाँ पे थर्टी सेवन रुपीज़ का है, बुक वैल्यू ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पे। तो अगर आप प्राइस टू बुक देखोगे तो कंपैरेटिवली स्टॉक बहुत सस्ता नज़र आएगा, बट अगर आप स्टॉक का पी देखोगे तो इंडस्ट्री पी से थोड़ा सा कंपैरेटिवली ऊपर नज़र आता है। दूसरी चीज़, जितने भी ये लॉजिस्टिक बिजनेस है इसके अंदर आप खुद देखिए कि आपने कभी snowman logistics को यूज़ किया है या नहीं किया है, तो आपको एक ज़्यादा बेटर तरीका पता चलेगा। एंड snowman logistics का यूज़ जो बेसिकली होता है वो ब्रॉडली होता है केमिकल की जो जितनी भी कंपनीज होती हैं वो ये यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि ये लोग जो कंटेनर्स प्रोवाइड करते हैं वो टेम्परेचर रेगुलेटेड होते हैं। मतलब अगर आपको कोई चीज़ ऐसी चाहिए जो आपको ठंडी ही भेजनी है तो वहाँ तक ठंडी ही पहुँचेगी। तो वो जो अ, है वो snowman logistics का एक यूएसपी है। एंड इस सेक्टर के अंदर भी ऑल्दो अगर आप देखेंगे मार्केट बहुत ही ज़्यादा अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट है, ये फैक्टर आपको बहुत स्ट्रांगली हर केस में समझना पड़ेगा। डिस्पाइट that यहाँ पे अगर आप देखेंगे इस कंपनी का अगर आप फ्यूचर प्रोस्पेक्ट देखेंगे बहुत बढ़िया है। बट अब देखो प्रॉब्लम कहाँ पे आती है ना, जैसे हम लोग बात कर रहे थे 2015 से लेके 2022 तक देखो कोई सेल्स ग्रोथ नहीं आई है कंपनी की। वही उसी ब्रॉड बैंड के अंदर अगर आप देखोगे सेल्स घूमते हुए नजर आए हैं, तो ये प्रॉब्लम होती है। अभी मार्च के अंदर रिजल्ट अच्छा आया है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भले ही थोड़ा सा कम हुआ है बट नेट प्रॉफिट तेरह करोड़ का बना। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे, फोर्टी परसेंट प्रमोटर्स के पास में है, एफ आई एस ने स्टेक कम करा है और डी आई एस के पास में स्टेक थोड़ा सा बढ़ता हुआ नजर आया है। snowman logistics का एक बार यहाँ पे लास्ट डिविडेंड रिकॉर्ड भी देख लेते हैं, उससे बेटर आइडिया लगेगा एंड फिर चार्ट्स पे जाकर डिस्कशन करेंगे कि क्या करना है आगे वाले लेवल्स में। पाँच अगस्त दो हज़ार बाईस को लास्ट पचहत्तर पैसे का डिविडेंड देखने को मिला था। एंड ये कंपनी डिविडेंड क्यों दे रही है ये तो सोचने वाली बात है, क्योंकि हमें लगता है यहाँ से ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा है और यही प्रॉब्लम आएगी। देखो कि स्टॉक जो है थोड़ा सा अनऑर्गेनाइज मार्केट के अंदर प्ले करता है। अब देखो राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनता हुआ नजर आया। राउंडिंग बॉटम पैटर्न में बेसिकली होता क्या है, जितना ये जोन है उतना ही आप अपसाइड भी रखते हैं। थर्टी परसेंट का ये जोन है, थर्टी परसेंट का आप अपसाइड रख सकते हो यहाँ से स्टॉक में। तो थर्टी परसेंट का अगर आप अपसाइड लोगे तो वो समवेयर क्लोज डाउन टू ये लेवल समवेयर अचीव कर लेगा फिफ्टी वन फिफ्टी टू के आसपास। साइकोलॉजिकल फिगर फिफ्टी है, उसी के आसपास का target लीजिए। मान लीजिए स्टॉक अगर यहाँ तक चला जाता है तो फिर देखें फोर्टी सेवन फोर्टी एट में मुझे लगता है एक सही लेवल होगा प्रॉफिट बुकिंग के हिसाब से। और फोर्टी रुपीज़ के ऊपर स्टॉक निकलता है तो एक बार स्टॉक इस जोन में भी अटक सकता है फोर्टी थ्री रुपीज़ सिक्सटी पैसे, क्योंकि यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस जोन है। तो ये जो दो जोन है मुझे लगता है आपको यहाँ पे खास ख्याल रखना है। अब अगर आप पोजीशन बना रहे हैं स्टॉक में या फिर बना चुके हैं, स्टॉप लॉस लेवल बहुत छोटा रखिए, थर्टी सेवन रुपीज़ और थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव जीरो के आसपास का आप स्टॉप लॉस लेवल प्लेस कर सकते हैं। इसके नीचे स्टॉक निकल जाता है, सेल ऑफ कर सकते हैं, वापस आता है, दोबारा पोजीशन भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली चीज़ है नहीं यहाँ पे ज़्यादा। हमसे अगर आप पूछेंगे हम लोग के पास में स्टॉक नहीं है, हम लोगों ने आपको इस रेंज में भी बताए हुए हैं कि हम लोग कौन से स्टॉक को होल्ड कर रहे हैं, तो वो हमें ज़्यादा पसंद आता है compare to this stock. And वही चीज़ है कि इसमें लॉन्ग टर्म के अंदर देखो कुछ ग्रोथ नहीं आई है।
जो सही बात है बिल्कुल। यहाँ पे सेल्स ग्रोथ अगर आप कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ टेन ईयर में देखोगे फोर्टीन परसेंट के आसपास आई है, तो कुछ ज़्यादा सेल्स ग्रोथ नहीं आई है। इसी ईयर के अंदर थोड़ा सा कमाल जो हुआ है हुआ है, इसके अलावा कुछ नहीं है यहाँ पे कंपनी के अंदर। अगर आप देखेंगे किसी कंपनी ने फिफ्टी करोड़ का भी अभी तक नेट प्रॉफिट एक बार भी अचीव नहीं करा है और कंपनी कम से कम ग्यारह साल हो गए आज बिजनेस के अंदर, तो ये प्रॉब्लम वाली चीज़ होती है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। कोई भी डाउट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे नए एपिसोड के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।